हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूं आर के सिंह एंड आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्स को। तो दोस्तों चलो करते हैं क्लास को शुरू, लेकिन क्लास स्टार्ट करने से पहले जो सभी दोस्त हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए एंड अपने दोस्तों में क्लास को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों चलो करते हैं क्लास को स्टार्ट। दोस्तों प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने रिजल्टेंट फोर्स के बारे में डिस्कस किए थे एंड वहां पे हम लोगों ने कुछ मेथड्स को भी डिस्कस किए थे जिसके सहारे हम लोग रिजल्टेंट फोर्स को निकाल सकते हैं। ठीक है, तो पहला जो मेथड था वो क्या था, parallelogram law of force. Okay, and दूसरा मेथड था triangle law of force and तीसरा था आपका polygon law of force. Okay, and previous class में हम लोगों ने पैरेललोग्राम लॉ ऑफ फोर्स को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा होगा तो डेफिनेटली देख लीजिएगा। आपको हमारा चैनल विजिट करना होगा Polytechnic Studies एंड वहाँ पे आपको Engineering Mechanics का प्लेलिस्ट ढूंढना होगा। ठीक है, वहाँ पे आपको मिल जाएगा लेक्चर नंबर फोर, जहाँ पे हम लोगों ने पैरेललोग्राम लॉ ऑफ फोर्स को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो दोस्तों चलो आज हम लोग डिस्कस करेंगे ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्स को। ठीक है, ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्स को एंड देखेंगे इस लॉ के सहारे हम लोग कैसे रिजल्टेंट फोर्स निकालते हैं। ठीक है, तो हेडिंग लगा लेते हैं triangle law of force, triangle law of force. ठीक है दोस्तों, ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्स। दोस्तों हम लोग ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्स को सिर्फ और सिर्फ दो कंकरेंट फोर्स के रिजल्टेंट फोर्स निकालने के लिए यूज कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ दो कंकरेंट फोर्स का रिजल्टेंट फोर्स निकालने के लिए यूज कर सकते हैं। तो ये है इसका कंडीशन। जैसे देखो एक रिजिड बॉडी है, रिजिड बॉडी के एक पॉइंट पे दो फोर्स लग रहा है, ठीक है, दो फोर्स एक्ट हो रहा है, तो इन दोनों फोर्स का रिजल्टेंट फोर्स निकालने के लिए हम लोग इस लॉ को यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये है इसका कंडीशन जो कि आपको याद रखना है। This law is used to find the resultant force of two concurrent forces only. ठीक है, दो कंकरेंट फोर्स के रिजल्टेंट फोर्स को निकालने के लिए हम लोग इस मेथड को या फिर इस लॉ को यूज कर सकते हैं। ये है इसका कंडीशन। तो आइए देखते हैं इस लॉ में क्या कहा गया है। If two forces acting at a point, ठीक है, अगर दो फोर्स एक पॉइंट पे एक्ट हो रहा है and is represented in magnitude and direction, ठीक है। If two forces acting at a point is represented in magnitude and direction by the two sides of a triangle taken in same order, ये होगा आपका हेड टू टेल, ठीक है। पूरा स्टेटमेंट आपको मैं समझाऊंगा, ठीक है, पहले लिख लेते हैं order head to tail, then their resultant force is represented in magnitude and direction by the third or closing side of the triangle taken in opposite order, ठीक है, यह है इस लॉ का statement. If two forces acting at a point is represented in magnitude and direction by the two sides of a triangle taken in same order, then their resultant force is represented in magnitude and direction by the third or closing side of the triangle taken in opposite order, ठीक है। तो जैसे देखो ये जो रिजिड बॉडी है दोस्तों, इसमें दो फोर्स एक्ट हो रहा है, ठीक है। तो चलो फिर से ड्रॉ करते हैं इसको। देखो यहाँ पे देखो एक रिजिड ऑब्जेक्ट है जिसके इस पॉइंट पे दो फोर्स एक्ट हो रहा है, ठीक है, दो फोर्स इस तरह से एक्ट हो रहा है, फोर्स वन फोर्स टू, ठीक है। तो देखो अब इन दोनों फोर्स को, इन दोनों फोर्स को अगर हम लोग एक ट्रायंगल के दो साइड से रिप्रेजेंट करेंगे एंड ये दो जो साइड होगा, ये दो साइड सेम ऑर्डर में होगा। जैसे कि देखो इस पॉइंट को ले रहे हैं, ये है ओ पॉइंट, ये आपका ओ पॉइंट है, ठीक है। तो ओ पॉइंट से ये गया आपका एफ टू फोर्स, ठीक है, ये गया आपका एफ टू फोर्स एंड इस फोर्स को हम लोग शिफ्ट करके यहाँ पे ले जाएंगे, ठीक है, इस पॉइंट पे ले जाएंगे तो ये हो जाएगा आपका एफ वन फोर्स। एंड इसका ऑर्डर देखिए बिल्कुल इसी ऑर्डर में जा रहा है, ये इधर से इधर जा रहा था, देन इधर जा रहा था, ओके। एंड जो कनेक्शन हुआ है वो क्या हुआ है, हेड टू टेल, एक का हेड दूसरे का टेल, ठीक है, एक का हेड एंड दूसरे का टेल, इस तरह से कनेक्टेड हुआ है, ओके। एंड यहाँ पे ये जो तीसरा या फिर क्लोजिंग साइड होगा, ये तीसरा या फिर क्लोजिंग जो साइड होगा ये उसका रिजल्टेंट होगा, ये इन दोनों फोर्स का रिजल्टेंट होगा। लेकिन, लेकिन क्या होगा दोस्तों, टेकन इन ऑपोजिट ऑर्डर, मतलब ये अब यहाँ से यहाँ गया था, यहाँ से यहाँ गया था, यहाँ से यहाँ आना था, लेकिन ये ऑपोजिट ऑर्डर में होगा, ठीक है। तो ये होगा इन दोनों फोर्स का रिजल्टेंट फोर्स। तो अब देखते हैं पूरा स्टेटमेंट को फिर से। If two forces acting at a point, ठीक है, if two forces acting at a point, मतलब इस पॉइंट पे दो फोर्स एक्ट हो रहा है एंड इन दो फोर्स को हम लोग इस ट्रायंगल के दो साइड से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, taken in same order, same order में हम लोगों ने लिए हैं, ठीक है। तो इन दोनों फोर्स को हम लोग एक ट्रायंगल के दो साइड से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एकदम सेम ऑर्डर में लेके, बिल्कुल यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से यहाँ गया। ऑर्डर क्या है दोस्तों, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, ठीक है, सेम ऑर्डर में हम लोग ले रहे हैं। तो इन दोनों फोर्स का जो रिजल्टेंट होगा, then their resultant force is represented, ठीक है। तो इन दोनों फोर्स का जो रिजल्टेंट फोर्स होगा उसको हम लोग किससे रिप्रेजेंट करेंगे, ये जो ट्रायंगल है ट्रायंगल के थर्ड साइड से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है, थर्ड साइड से हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे, लेकिन उस साइड का जो ऑर्डर होगा वो ऑपोजिट ऑर्डर में होगा, ठीक है। बिल्कुल यहाँ से यहाँ गया था, यहाँ से यहाँ आना था, यहाँ से फिर यहाँ आना था, लेकिन अब क्या है कि जो रिजल्टेंट फोर्स है वो ऑपोजिट ऑर्डर में होगा। थर्ड साइड या फिर closing side of the triangle taken in opposite order. समझ में आया? ये क्या होगा दोस्तों, रिजल्टेंट फोर्स होगा। इन दो फोर्स को हम लोगों ने इस ट्रायंगल के दो साइड से रिप्रेजेंट किए हैं सेम ऑर्डर में लेके, लेकिन जो क्लोजिंग साइड होगा या फिर थर्ड साइड होगा ट्रायंगल का, वो हमें क्या बताएगा, रिजल्टेंट फोर्स बताएगा, लेकिन वो ऑपोजिट ऑर्डर में होगा, ठीक है, बिल्कुल ऑपोजिट ऑर्डर में होगा। तो ये था आपका ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्स। तो इस लॉ को यूज करने के लिए हम लोगों को दो अप्रोच हमें मिल जाएगा, ठीक है, दो अप्रोच हमें मिल जाएगा। एक तो है ग्राफिकल अप्रोच, दूसरा है एनालिटिकल अप्रोच। ग्राफिकल अप्रोच में हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, फिगर ड्रॉ करके या फिर ग्राफ ड्रॉ करके हम लोग क्या करते हैं, रिजल्टेंट फोर्स को निकालते हैं। एंड एनालिटिकल मेथड में हम लोग वहाँ पे फॉर्मूला का यूज़ करते हैं। ओके, तो चलो एक एक करके देखते हैं। पहले तो ग्राफिकल अप्रोच को हम लोग देख लेंगे कि ग्राफिकल अप्रोच में हम लोग किस तरह से ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्स को यूज़ करते हुए रिजल्टेंट फोर्स को निकालते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद में हम लोग देखेंगे एनालिटिकल मेथड या फिर एनालिटिकल अप्रोच। ओके, चलो ये पूरा कंसेप्ट आप, पूरा स्टेटमेंट आप लिख लीजिए फटाफट से, एंड उसके साथ ये दो फिगर भी आप ड्रॉ करिएगा। ओके, चलो ग्राफिकल अप्रोच। दोस्तों ग्राफिकल अप्रोच में हम लोग एक डायग्राम ड्रॉ करते हैं एंड उस डायग्राम के सहारे हम लोग रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन निकाल लेते हैं, ठीक है। तो कैसे करते हैं समझ लेते हैं। ओके, तो सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए फोर्सेस कौन से हैं। Let forces are F one and F two, ठीक है। दो फोर्स है F one and F two जो कि एक पॉइंट पे एक्ट हो रहा है एंड इन दोनों फोर्स के बीच में जो एंगल है उसको भी पता होना चाहिए। Angle between them is alpha, मान लेते हैं अल्फा है, ठीक है। तो एक पॉइंट पे, एक पॉइंट पे दो फोर्स ऐसे लग रहा है एफ वन एफ टू, ठीक है, एंड इन दो फोर्स के बीच में है एंगल अल्फा, ठीक है। तो इसी फोर्स डायग्राम को अभी हम लोग ट्रायंगल में कन्वर्ट करने वाले हैं। तो कैसे करेंगे दोस्तों, यहाँ पे जो फोर्स दिया गया होगा ये तो न्यूटन पे होगा, ठीक है। फोर्स का यूनिट तो अलग होता है, लेंथ का यूनिट तो अलग होता है। तो हमें एक सुइटेबल स्केल लेना है यहाँ पे, जब जहाँ पे हम लोग क्या करते हैं इस स्केल के सहारे फोर्स के यूनिट को लेंथ के यूनिट में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। चलो तो एक स्केल लेंगे दोस्तों, ठीक है। तो स्केल लेके हम लोग क्या करते हैं, इसके बाद ये जो पॉइंट है इस पॉइंट पे एक्ट हो रहा था ओ पॉइंट, ओ पॉइंट, ठीक है। तो ओ पॉइंट पे सबसे पहला फोर्स हम लोग ये ड्रॉ करेंगे स्केल के सहारे, एफ टू फोर्स हो गया ये, इसका कुछ ना कुछ लेंथ तो होगा स्केल के सहारे हम लोग क्योंकि मेजर करेंगे, तो ये पूरा कंसेप्ट हम लोग एक एग्जाम्पल के सहारे समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ आप समझ लीजिए कि देखो इस फोर्स को हम लोगों ने लेंथ पे कन्वर्ट कर चुके हैं एंड यहाँ पे हम लोगों ने इस फोर्स को ड्रॉ करा है। देन उसके बाद जो फोर्स टू है वो ओ पे एक्ट हो रहा था, लेकिन अब हम लोग क्या करेंगे, ओ से इसको शिफ्ट करके यहाँ पे ले आएंगे, ठीक है, यहाँ पे ड्रॉ करेंगे एफ टू को। एंड ये जो एंगल है अल्फा एंगल, अल्फा एंगल क्या करेगा दोस्तों, अल्फा एंगल बिल्कुल अल्फा एंगल ही रहेगा, लेकिन अब यहाँ पे ये एंगल होगा अल्फा एंगल, ठीक है, क्योंकि फोर्स टू के लाइन ऑफ एक्शन के साथ ये बिल्कुल सेम एंगल पे रहेगा ऑलवेज। आप जहाँ पे भी शिफ्ट करिए इस फोर्स को, यहाँ पे भी शिफ्ट करिए, यहाँ पे भी शिफ्ट करिए, लेकिन इसके लाइन ऑफ एक्शन के साथ ऑलवेज अल्फा एंगल करके ही रहेगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एक और काम बाकी रह गया, तो इसको ट्रायंगल में कंप्लीट करने के लिए हमें इन दो फोर्स को कनेक्ट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो ट्रायंगल हमें मिला है दोस्तों, इन दो साइड के सहारे हम लोग दो फोर्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो तीसरा जो साइड होगा, क्लोजिंग जो साइड होगा, उसके सहारे हम लोग रिजल्टेंट को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। डायरेक्शन इस तरफ होगा, ऑपोजिट ऑर्डर में होगा, ठीक है। एंड इसका जो मैग्नीट्यूड होगा, रिजल्टेंट फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होगा वो इसका लेंथ होगा, ठीक है। लेंथ को फिर से हम लोग फोर्स में कन्वर्ट कर देंगे उसी स्केल के सहारे। चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों, तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मान लेते हैं फोर्स वन, फोर्स वन कितना है, हंड्रेड न्यूटन है, ठीक है। एंड फोर्स टू है आपका नाइन्टी न्यूटन एंड अल्फा जो है वो है कितना, फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। अब तो वैल्यू दिया गया है, तो अब क्या करेंगे दोस्तों, इसी प्रोसेस को हम लोग यहाँ पे रिपीट करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें एक सुइटेबल स्केल लेना होगा, ठीक है। तो चलो सुइटेबल स्केल लेते हैं, टेकिंग सुइटेबल, ठीक है, सुइटेबल स्केल कितना लेते हैं, दस newton is equal to one inch, ठीक है, इंच लेते हैं, ओके। तो ये आप सेंटीमीटर पे भी ले सकते हैं, मिलीमीटर पे भी ले सकते हैं, जो आपके सुइटेबल होगा, ठीक है, जो आपका सुइटेबल होगा। क्योंकि मेरे पास जो स्केल है, मैं ये स्केल यूज़ करने वाला हूँ यहाँ पे, ठीक है, जिसके लिए मुझे इंच पे लेना होगा, क्योंकि अगर मैं सेंटीमीटर पे लेता हूँ तो फिगर मेरा बहुत ही छोटा आ जाएगा, तो आप देख नहीं सकेंगे, ठीक है, इसीलिए मैं इंच पे ले रहा हूँ। लेकिन जब आप एग्जाम पे करेंगे, अपनी पेपर पे करेंगे, तो आपको सेंटीमीटर लेना होगा, इंच अगर लेते हैं तो फिर बहुत बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो चलो देखो अब क्या है दोस्तों, सबसे पहले हमें कन्वर्ट करना होगा। एफ वन, एफ वन कितना था, हंड्रेड न्यूटन, ठीक है, हंड्रेड न्यूटन। तो हंड्रेड को अगर हम लोग टेन से डिवाइड करते हैं, ठीक है, कितना होता है, टेन, ठीक है, टेन इंच हो जाएगा, ये दस इंच हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे देखो ये जो हम लोगों ने स्केल लिए हैं, इस स्केल को कैसे यूज़ करेंगे, देखो यहाँ पे हंड्रेड न्यूटन है तो टेन के साथ कितना मल्टीप्लाई करने से हंड्रेड न्यूटन होता है, टेन, ठीक है। तो दस के साथ अगर दस मल्टीप्लाई करते हैं तो हंड्रेड न्यूटन हो जाता है। तो इधर आपने दस मल्टीप्लाई किए तो इधर भी आप दस मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, hundred newton is equal to दस इंच हो जाएगा, ठीक है। वहीं पे नाइन्टी न्यूटन, यहाँ पे नाइन इंच हो जाएगा, ठीक है। चलो ओके, तो अभी हमें लेंथ मिल गया है, ठीक है। तो पॉइंट यहाँ पे मैं लेता हूँ, ये वाला पॉइंट आपका ओ पॉइंट है, तो O point force two, force two कितना है दोस्तों, नाइन इंच। तो यहाँ पे इस स्केल के सहारे अभी मैं नाइन इंच ड्रॉ करने वाला हूँ। इस पॉइंट के सहारे मैं यहाँ पे लूँगा, तो ये आपका ये वाला पॉइंट आता है 9 इंच, तो ये हो गया मेरा, ठीक है, ये हो गया, ओके। एंड इसके साथ साथ आप लाइन ऑफ एक्शन भी ड्रॉ कर लीजिएगा तो बहुत अच्छा रहेगा। इसका लाइन ऑफ एक्शन बिल्कुल इस तरह से, ठीक है, इस तरह से जाएगा। एंड उसके बाद फोर्स टू कितना है दोस्तों, अच्छा यहाँ पे आप इसको फोर्स वन मान लीजिए, इसको फोर्स टू मान लीजिए, ठीक है। एंड ये है फोर्स वन, ठीक है ना, ठीक है। चलो फोर्स वन हो गया नाइन इंच का, तो फोर्स वन नाइन इंच हम लोगों ने ड्रॉ कर लिया। अभी एंगल हमें ड्रॉ करना है, एंगल कितना है दोस्तों, 45 डिग्री। तो यहाँ पे आप प्रोटेक्टर यूज़ करिएगा, प्रोटेक्टर बिल्कुल इस तरह से होगा, तो 45 इंच मान लेते हैं, यहाँ 45 डिग्री मान लेते हैं, यहाँ पे है, ठीक है। तो प्रोटेक्टर लगा के हम लोगों ने 45 एंगल को मान लिए हैं, ये वाला एंगल होगा 45 डिग्री, ठीक है, ओके। प्रोटेक्टर यूज़ करना होगा यहाँ पे, प्रोटेक्टर मेरे पास अभी नहीं है तो मैं यहाँ पे सिर्फ एक अंदाज़ा ले रहा हूँ, ये आपका 45 डिग्री है मान लेते हैं। तो यहाँ पे आपको 45 डिग्री में आपको फोर्स टू ड्रॉ करना है 100 न्यूटन का, 100 न्यूटन मतलब 10 इंच का, ठीक है। तो देखो यहाँ पे 10 कहाँ पे जाएगा, यहाँ पे जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ब्लैक पेन के साथ यहाँ पे इसको ड्रॉ कर लेता हूँ, तो ये, ये हो गया इसका पॉइंट, ठीक है ना। ये हो गया हमारा फोर्स टू। अब जो थर्ड साइड होगा दोस्तों, थर्ड साइड उसको हमें ड्रॉ करना है। तो चलो स्केल मेरा छोटा पड़ रहा है थोड़ा सा, तो इसको मैं थोड़ा सा अंदाज़ा लगा के कर लेता हूँ, मतलब यहाँ से यहाँ तक जाएगा एंड, एंड इसके बाद यहाँ से यहाँ तक कनेक्ट करेंगे, ओके, ठीक है ना। चलो ये हो गया हमारे पास थर्ड साइड। थर्ड साइड बोले तो रिजल्टेंट, ठीक है ना। थर्ड साइड क्या होगा दोस्तों, रिजल्टेंट होगा, ये आपका रिजल्टेंट होगा जिसका डायरेक्शन इधर को होगा, जिसका डायरेक्शन किधर को होगा दोस्तों, इधर को होगा। ये फोर्स इधर को था, ये फोर्स इधर को था, तो डायरेक्शन भी रिजल्टेंट का इधर को होगा। अभी देखना है हमें इस रिजल्टेंट जो साइड हमें मिला है, ट्रायंगल का जो ये थर्ड साइड मिला है, उसका लेंथ कितना है, उसका लेंथ हमें स्केल से मेजर करना होगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आता है आपका 12 इंच, 12 इंच मत बोले तो कहाँ तक आता है 12 इंच आपका, आ, आता है यहाँ तक, एंड यहाँ से यहाँ तक मेजर करेंगे तो ये आता है 5 इंच, ठीक है। तो टोटल आर का जो लेंथ है दोस्तों वो कितना है, बारह पाँच सत्रह इंच आता है आपका, ठीक है।
ओके, तो 17 को हमें क्या करना होगा दोस्तों, अब हमें इस लेंथ को फोर्स के यूनिट पे कन्वर्ट करना होगा। तो हमने क्या इसके लिए थे 1 inch is equal to 10 newton, ठीक है। तो 17 इंच इज इक्वल टू कितना होगा दोस्तों, 17 इंटू टेन मतलब 170 न्यूटन। तो ये आ गया आपका रिजल्टेंट का वैल्यू, ठीक है। कुछ इस तरह से करेंगे। अब रिजल्टेंट का डायरेक्शन किस तरह से निकालेंगे, तो इसके लिए फिर से हमें प्रोटेक्टर लाना होगा एंड प्रोटेक्टर ला के हमें ये वाला एंगल मेजर करना होगा, ठीक है। ये वाला एंगल हमें मेजर करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप प्रोटेक्टर लगाइएगा, ये एंगल कितना आता है, तो ये एंगल मान लेते हैं आपका आता है 30 डिग्री, ठीक है, प्रोटेक्टर के सहारे। तो थीटा इज इक्वल टू आता है आपका 30 डिग्री विथ रिस्पेक्ट टू किसके साथ, किसके साथ बोलो, एफ वन के साथ, respect to F one counter clockwise. Counter clockwise बोले तो एफ वन के साथ काउंटर क्लॉकवाइज मतलब घड़ी के उल्टी दिशा, ठीक है, घड़ी के उल्टी दिशा में हम लोगों ने एंगल को मेजर करा है। तो ये हो गया रिजल्टेंट फोर्स का डायरेक्शन एंड ये हो गया रिजल्टेंट फोर्स का क्या मैग्नीट्यूड, ठीक है दोस्तों। तो ये है आपका ग्राफिकल अप्रोच। तो इस तरह से हम लोग ग्राफिकल अप्रोच के सारे रिजल्टेंट फोर्स को निकाल सकते हैं, ठीक है। कंसेप्ट समझ में आया बिल्कुल। अभी हम लोग एनालिटिकल मेथड को देखने वाले हैं, ठीक है दोस्तों, एनालिटिकल अप्रोच को देखने वाले हैं या फिर एनालिटिकल मेथड को देखने वाले हैं, किस तरह से हम लोग ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्स को यूज़ करके एनालिटिकली हम लोग रिजल्टेंट फोर्स को कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो एनालिटिकल मेथड या फिर एनालिटिकल अप्रोच। दोस्तों यहाँ पे हमें दो फोर्स को कंसीडर करना होगा एंड दो फोर्स के बीच में जो एंगल है उसको हमें कंसीडर कर लेना होगा, ठीक है। तो चलो मान लेते हैं let forces are F one and F two, दो फोर्स है F one and F two and इन दोनों फोर्स के बीच में एंगल है अल्फा, ठीक है। मतलब फोर्स डायग्राम कुछ इस तरह से होगा, ये एफ टू मान लेते हैं, ये है एफ वन एंड इन दोनों के बीच में होगा एंगल अल्फा, ठीक है। तो चलो अब इसको हम लोग एक ट्रायंगल में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो ये वाला पॉइंट पे फोर्स 1 एक्ट हो रहा है एंड इस फोर्स को हम लोग अब यहाँ पे ड्रॉ करेंगे एफ टू, ठीक है। एंड तीसरा जो साइड होगा दोस्तों, तीसरा साइड रिजल्टेंट फोर्स डायरेक्शन इस तरफ से होगा एंड इसका लाइन ऑफ एक्शन ड्रॉ करते हैं एंड ये जो अल्फा एंगल है वो यहाँ पे होगा, ये वाला एंगल अल्फा एंगल होगा, ठीक है। तो चलो अब इसके बाद क्या करते हैं दोस्तों, हम लोग ट्रायंगल का नाम देते हैं, ठीक है, ट्रायंगल के वर्टिक्स का नाम देते हैं ए बी एंड सी, ठीक है, A B and C. Okay दोस्तों, चलो एंड ये जो एंगल है इसको मान लेते हैं कितना है दोस्तों, थीटा एंगल है, ठीक है, ये अल्फा एंगल है एंड ये थीटा एंगल है। एंड ये वाला एंगल कितना होगा दोस्तों, बोलिए, ये वाला एंगल कितना होगा, ये वाला एंगल कितना होगा दोस्तों। देखो ये एक स्ट्रेट लाइन है, मतलब ये पूरा का पूरा 180 डिग्री है, ठीक है, ये तो पूरा एक स्ट्रेट लाइन है ना, तो ये जो एंगल होगा, पूरा एंगल जो होगा दोस्तों वो कितना होगा, 180 डिग्री होगा। 180 से अगर आप अल्फा घटा लेते हैं, मतलब इसको अगर आप घटा देते हैं तो फिर ये रह जाएगा, ठीक है, तो ये कितना होगा 180 माइनस अल्फा, ठीक है, 180 माइनस होगा अल्फा, ओके, ठीक है ना। चलो अब देखो एक ट्रायंगल के, एक ट्रायंगल के जो इन, इंक्लूड एंगल है, मतलब इनसाइड वाले जो एंगल है, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल एंड ये वाला एंगल, तीनों एंगल को अगर हम लोग जोड़ते हैं तो कितना आता है दोस्तों, 180 डिग्री, ठीक है। ये ट्रायंगल का एक प्रॉपर्टी है। तो इस एंगल को हम लोग ए एंगल मानते हैं, प्लस ये वाला एंगल है बी एंगल, प्लस वो वाला एंगल है सी एंगल, is equal to कितना होगा दोस्तों, 180 डिग्री होगा, ठीक है। तो इसमें से ए एंगल को हम लोग मान चुके हैं, ये है थीटा, प्लस बी एंगल को हम लोगों ने मान चुके हैं 180 माइनस अल्फा, ठीक है, एंड प्लस जो सी एंगल है वो हमें पता नहीं है। तो क्या करते हैं अभी देखो, अभी अगर सी को सिर्फ इधर रखते हैं, बाकी को इधर ले जाते हैं, तो क्या होगा दोस्तों, कुछ इस तरह से होगा, मिलेगा हमें 180 माइनस 180 प्लस अल्फा माइनस थीटा, ठीक है। तो 180 180 वैनिश हो जाएगा, तो रह, रहेगा सिर्फ हमारे पास ये एंगल, ठीक है। सी एंगल कितना है दोस्तों, अल्फा माइनस थीटा, ये वाला एंगल होगा आपका अल्फा माइनस थीटा, ओके। इतना तो समझ में आया ना। एक ट्रायंगल के तीनों इनसाइड एंगल को, भीतर के तीनों एंगल को अगर आप जोड़ते हैं तो उसका सम कितना होता है, उसका जोड़ होता है 180 डिग्री, ठीक है। जिसमें कि हमें थीटा एंगल, ये वाला एंगल है थीटा एंगल, ये वाला एंगल हमें पता है 180 माइनस अल्फा एंगल, तो इन दोनों एंगल अगर हमें पता है तो हम लोग तीसरे एंगल को भी निकाल सकते हैं, ठीक है। A angle B angle plus C angle is equal to कितना है, 180 डिग्री है। तो ए एंगल का वैल्यू अगर थीटा है, बी एंगल का वैल्यू अगर इतना है, सी एंगल का वैल्यू हमें पता नहीं है, तो हम ये निकालेंगे। तो सी को इधर रखेंगे, बाकी सबको हम लोग उधर ले जाएंगे। उधर ले जाने से हमें देखने को मिलता है वह एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी कट जाता है, रहता है हमारे पास सिर्फ ये, तो ये है आपका सी एंगल, ओके, ठीक है ना। चलो इसके बाद हम लोग साइन रूल को अप्लाई करने वाले हैं। साइन रूल, ठीक है, sine rule of a triangle क्या होता है इसको हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। इसको हम लोग यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं। तो साइन रूल में ये कहा जाता है, एक ट्रायंगल के, एक ट्रायंगल के किसी भी साइड को अगर आप लेते हैं, वो वाला साइड बाकी दो रिमेनिंग साइड के साइन एंगल के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब इन तीनों साइड में से कोई भी आप एक साइड को ले लेते हैं, जैसे कि आपने एफ वन को लिए हैं, ठीक है, एफ वन साइड, ये एक साइड है ना, एफ वन साइड, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा sine angle of remaining two sides, मतलब इसको छोड़ के बाकी दो साइड रह गया है, ये वाला साइड एंड ये वाला साइड, ठीक है। इसके बीच में जो एंगल है उसका साइन अगर हम लोग लेते हैं तो फिर क्या होता है दोस्तों, वो बन जाता है हमारा साइन रूल। तो ये हो जाएगा साइन एंड ये वाला एंगल कितना है दोस्तों, अल्फा माइनस थीटा, ओके, ठीक है ना। ये है साइन रूल ऑफ ट्रायंगल। इसको अभी हम लोग अप्लाई करने वाले, तो यहाँ पे होगा एफ वन, इस साइन को हटाने के लिए एक कंस्टेंट आएगा के साइन अल्फा माइनस थीटा, ठीक है। तो क्या रह जाएगा दोस्तों, F one by sine alpha minus theta is equal to K, okay, बिल्कुल। अब इस साइड को अगर हम लोग लेते हैं तो क्या होगा, F two directly proportional to क्या होता है, इस साइड को छोड़ के ये दो साइड रहता है, इन दोनों के बीच में जो एंगल होगा उसका साइन हमें लेना होगा, साइन थीटा होगा ये, ठीक है। तो यहाँ पे हमें मिलेगा F two by sine theta is equal to K, ठीक है। एंड वहीं पे हमें देखने को मिलेगा आर, इस साइड को ले रहे हैं हम लोग, तो इस साइड को छोड़ के बाकी दो जो साइड है ट्रायंगल का, उन दो साइड के बीच में जो एंगल है उसका साइन लेना है हमें, ठीक है, साइन 180 माइनस अल्फा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें मिलेगा आर बाई साइन 180 minus alpha is equal to K, ठीक है, दिख रहा है आपको। तो देखो अब इस पार्ट को मैं इरेज कर देता हूं अभी यहाँ पे। ये तीनों जो रेशियो हमें मिला है एफ वन बाई ये वाला, ठीक है, इसका वैल्यू क्या है के, एंड इसका वैल्यू भी क्या है दोस्तों के, एंड इसका वैल्यू भी है के, के। तो इन तीनों इक्वेशन को हम लोग इक्वल कर सकते हैं क्योंकि सबका वैल्यू सेम है ना। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं बाय अप्लाइंग साइन रूल, ठीक है, हमारे पास क्या होगा F one by sine alpha minus theta is equal to F two by sine theta is equal to R sine एक सौ अस्सी माइनस अल्फा, ठीक है। ये हमें जो इक्वेशन मिला है दोस्तों, इसी के सहारे हम लोग रिजल्टेंट एंड एंगल को डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसी के सहारे हम लोग रिजल्टेंट फोर्स एंड थीटा, मतलब ये डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट फोर्स को डिफाइन कर सकते हैं। कैसे करेंगे, जब हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे दोस्तों, वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, किसी भी दो इक्वेशन को लेंगे, ठीक है। जैसे कि देखो force one and force two हमें पता होगा, force one and force two पता होगा, एंड अल्फा भी हमें पता होगा, होगा कि नहीं होगा ना। F one F two and alpha हमें पता होगा, तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, देखो हमें क्या क्या पता है, एफ वन एफ टू पता है, ठीक है, एंड हमें अल्फा भी पता है। तो इस दो इक्वेशन को लेंगे हम लोग, इसको छोड़ देंगे, ठीक है, तो इस वाले पार्ट को लेंगे, वहाँ से हम लोग थीटा का वैल्यू निकाल सकते हैं, क्योंकि इन दोनों के केस में देखिए, इन दोनों के केस में देखिए कौन अननोन है दोस्तों, थीटा अननोन है, ठीक है, बाकी सब नोन है, बाकी सब हमें पता है, एफ वन पता है, एफ टू पता है, अल्फा पता है, लेकिन थीटा हमें नहीं पता है। तो इन दोनों को यूज़ करके हम लोग थीटा निकाल सकते हैं, ठीक है। अभी देखो थीटा अगर हमारे पास आ गया है, थीटा अगर हम लोग निकाल चुके हैं, तो फिर हम लोग क्या कर सकते हैं दोस्तों, हम लोग अभी इस इक्वेशन को इस इक्वेशन के साथ इक्वल करके यूज़ कर सकते हैं, या फिर इस इक्वेशन को भी इस इक्वेशन के साथ यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इस वाले पार्ट को अब अगर हम लोग यूज़ करते हैं तो फिर हमें मिल जाएगा, क्योंकि अल्फा का वैल्यू तो हमें पता है, एफ टू का वैल्यू, थीटा का वैल्यू हमें पता चल चुका है। तो फिर वहाँ पे अननोन कौन सा रहता है, आर रहता है अननोन, रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो कुछ इस तरह से हम लोग करते हैं। तो ये इक्वेशन है ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्स का, जिसके सहारे हम लोग रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों ही निकाल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलो अभी क्या करेंगे, अभी हम लोग एक छोटा सा एग्जाम्पल लेंगे एंड इस इक्वेशन को हम लोग यूज़ करने वाले हैं अभी, देखो, ठीक है। चलो force one and force two and इसको हम लोग अभी क्या करेंगे, मान लेते हैं फोर्स uh, जो है, पहला फोर्स है दस न्यूटन है एंड दूसरा फोर्स है ट्वेंटी न्यूटन एंड जो एंगल है वो है थर्टी डिग्री, ठीक है। तो according to this formula F one क्या है दोस्तों, एफ वन है आपका दस न्यूटन, दस न्यूटन या फिर दस लिखो, एंड साइन अल्फा का वैल्यू हमें पता है थर्टी, लेकिन थीटा का वैल्यू हमें पता नहीं है, ठीक है। एफ टू हमें पता है ट्वेंटी न्यूटन, ट्वेंटी लिखो सिर्फ यहाँ पे, ठीक है। एंड साइन थीटा हमें नहीं पता है, ओके, एंड आर हमें नहीं पता है, लेकिन साइन एक सौ अस्सी माइनस अल्फा हमें पता है, ठीक है, ओके। तो चलो अब देखो, इन दो इक्वेशन को यूज़ करके हम लोग थीटा का वैल्यू निकाल सकते हैं, इन दो इक्वेशन को निकाल यूज़ करके हम लोग थीटा का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो for theta, for theta we have क्या यूज़ करेंगे, दस by sine thirty minus theta is equal to twenty by sine theta, इसको यूज़ करेंगे जहाँ से हमें थीटा का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। एंड फॉर आर मैग्नीट्यूड के लिए क्या करेंगे, वी हैव, अब हम लोग ट्वेंटी, ये ट्वेंटी होगा एंड नीचे रहेगा साइन थीटा, थीटा का वैल्यू हमें मिल जाएगा ना, थीटा का वैल्यू हमें ये फर्स्ट स्टेप में ही मिल जाएगा। ये आपका है फर्स्ट स्टेप, इस स्टेप में ही मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग थीटा का वैल्यू लगा देंगे एंड रहेगा हमारे पास आर साइन कितना होता है 180 से अगर 30 चला जाता है तो 150 होता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या अननोन है, सिर्फ आर हमारे पास अननोन है, आर अननोन है। तो यहाँ पे हम लोग सेकंड स्टेप में आर का वैल्यू निकालेंगे, ठीक है, ओके। चलो तो इतना कंसेप्ट आप समझ गए होंगे शायद। तो हम लोग आगे के क्लास में para, polygon law of force को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। एंड उसी के साथ हम लोग para, parallelogram law of force का एग्जाम्पल करने वाले हैं। एंड दूसरा जो एग्जाम्पल होगा वो इसके ऊपर होगा, ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्स के ऊपर होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग तीनों के तीनों मेथड के एग्जाम्पल करने वाले हैं, ठीक है। तीनों के तीनों मेथड के एग्जाम्पल करने वाले हैं। उसी के साथ हम लोग जो थर्ड मेथड था law of polygon of force उसको भी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज के क्लास के लिए इतना ही, ओके। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.